इस बीच आ रही है एक बड़ी खबर की ओर बता दें आपको, बड़ी खबर आ रही है देहरादून से। Uttarakhand का 21वां स्थापना दिवस आज। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, Uttarakhand का 21वां स्थापना दिवस आज Uttarakhand महोत्सव के रूप में मनाया जाएगा स्थापना दिवस। जी हां, सात दिनों तक चलेगा Uttarakhand स्थापना दिवस महोत्सव। गांव से लेकर राजधानी तक आयोजित होंगे कई कार्यक्रम। तो Uttarakhand गौरव पुरस्कार की भी शुरुआत होने जा रही है। पांच प्रतिष्ठित लोग गौरव पुरस्कार से सम्मानित किए जाएंगे। पुलिस लाइन देहरादून में होगा कार्यक्रम का आयोजन। राज्यपाल परेड की सलामी लेंगे। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर, पांच लोग गौरव पुरस्कार से सम्मानित किए जाएंगे। तो पुलिस लाइन देहरादून में कार्यक्रम का आयोजन होने जा रहा है। राज्यपाल परेड की सलामी लेंगे। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें देहरादून से। तो Uttarakhand का 21वां स्थापना दिवस आज। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, स्थापना दिवस पर विशेष कार्यक्रम का आयोजन जो है वो किया जा रहा है। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं Uttarakhand महोत्सव के रूप में। और तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं, कार्यक्रम स्थल की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। सात दिनों तक स्थापना दिवस कार्यक्रम जो है वो चलने वाला है। चलिए ग्राफिक्स के जरिए आपको दिखाते हैं कि आज दिन भर में Uttarakhand के स्थापना दिवस पर क्या-क्या कार्यक्रम होने वाले हैं। तो Uttarakhand का 21वां स्थापना दिवस आज, देहरादून पुलिस लाइन पर विशेष कार्यक्रम का आयोजन, राज्य स्थापना दिवस कार्यक्रम का आयोजन सुबह 10 बजे से 11:30 बजे तक कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। Uttarakhand पुलिस के जवान कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। राज्यपाल और मुख्यमंत्री लेंगे परेड की सलामी। राज्यपाल गुरमीत सिंह, मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami का संबोधन होगा। तो स्थापना दिवस को Uttarakhand महोत्सव के रूप में मनाने के निर्देश मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami द्वारा दिए गए हैं। स्थापना दिवस पर एक सप्ताह तक आयोजित होंगे कार्यक्रम। राजधानी से लेकर न्याय पंचायत स्तर कार्यक्रम आयोजित होंगे। Uttarakhand गौरव पुरस्कार की शुरुआत जो है वो होगी। अलग-अलग क्षेत्रों के प्रतिष्ठित लोगों को पुरस्कार दिया जाएगा। कार्यक्रमों का बेहतर ढंग से आयोजन करने के निर्देश दिए गए हैं मुख्यमंत्री द्वारा। तो कार्यक्रमों की गुणवत्ता और गरिमा पर ध्यान देने के निर्देश दिए गए हैं। तो वहीं Uttarakhand स्थापना दिवस पर आयुक्त और जिला अधिकारियों को भी निर्देश जो है वो दिए गए हैं। विकास योजनाओं के क्रियान्वयन पर ध्यान देने के आदेश दिए गए हैं।
भावी योजनाओं के संचालन पर विशेष तौर पर ध्यान देने के निर्देश दिए गए हैं। Uttarakhand से के समग्र विकास में हम सबको सहयोगी बनना होगा। राज्य के विकास का विभागवार विजन भी तैयार करने पर जोर दिया गया। अजीत कंबोज हमारे साथ सीधे जुड़ गए हैं देहरादून से ज्यादा जानकारी के साथ। Uttarakhand के स्थापना दिवस के मौके पर अजीत आज कार्यक्रम का आयोजन जो है वो होने जा रहे हैं, क्या कुछ तैयारियां कर ली गई हैं?
बिल्कुल अंजलि, Uttarakhand की बात की जाए तो आज Uttarakhand अपना 21वां स्थापना दिवस मना रहा है। 9 नवंबर सन 2000 को Uttarakhand राज्य की स्थापना हुई थी। तत्कालीन भाजपा सरकार ने Uttarakhand को अलग राज्य के रूप में मान्यता दी थी और आज जब राज्य अपना 21वां स्थापना दिवस मना रहा है तो तैयारियां यहाँ पर जोरों शोरों पर है। अब से कुछ ही देर बाद ठीक 10 बजे से यहाँ पर जो Uttarakhand राज्य का मुख्य कार्यक्रम है वो शुरू होने जा रहा है राजधानी देहरादून पुलिस लाइन में। आप देख सकते हैं पुलिस विभाग के तमाम अधिकारी कर्मचारी यहाँ पर मौजूद है, तैयारियों को इम्प्लीमेंट करने का काम कर रहे हैं। अंतिम तौर पर यहाँ पर तैयारी को परखा भी जा रहा है और दूर भी किया जा रहा है। साथ ही पूरी तरह से जो कोशिश है पुलिस विभाग की जो आयोजन करता है पूरे कार्यक्रम का, उनकी तरफ से साज सज्जा सजावट का काम यहाँ पर किया जा रहा है। जो तैयारियां हैं वो अब अंतिम चरण में है। कुछ ही देर बाद यहाँ पर जो मुख्य अतिथि हैं और तमाम अतिथिगण हैं उनके आने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। लगभग नौ बजकर पचपन मिनट पर यहाँ पर मुख्यमंत्री PushkarSinghDhami पहुंचेंगे और ठीक दस बजे जो कार्यक्रम के मुख्य अतिथि हैं हमारे राज्यपाल Uttarakhand के, वो यहाँ पर पहुंचेंगे, परेड की सलामी लेंगे और तमाम जो अतिथि हैं उनसे मिलने का काम करेंगे। साथ ही जो यहाँ पर पदक अलंकरण का काम है वो भी मुख्य अतिथि की तरफ से किया जाएगा। तो तमाम तरह की जो तैयारियां हैं राज्य स्थापना दिवस को लेकर वो यहाँ पर शुरू हो चुकी हैं। बीते रोज ही बड़े कार्यक्रमों को लेकर यहाँ पर जो तैयारियां थी उनको फाइनल कर दिया गया था। खुद मुख्यमंत्री लगातार कार्यक्रमों की समीक्षा कर रहे हैं और साफ तौर पर जो निर्देशित किया गया है मुख्यमंत्री की तरफ से कि तमाम न्याय पंचायत स्तर तक पर ये कार्यक्रम होने हैं और Uttarakhand महोत्सव के तौर, तौर पर लगभग एक हफ्ता तक ये पूरे कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। चाहे न्याय पंचायत स्तर की बात हो, ब्लॉक की बात हो या फिर जिला स्तर पर हो, सभी जिलाधिकारियों को जो भी तमाम लोग हैं उनको निर्देशित किया गया है कि भव्य स्तर पर राज्य स्थापना दिवस के कार्यक्रम मनाया जाए। और तमाम जो कोशिशें हैं Uttarakhand सरकार की कि कैसे करके हम राज्य स्थापना दिवस को और भव्य तरीके से मना सकते हैं, इसके लिए शासन स्तर पर क्या किया जा सकता है उसकी समीक्षा की जा रही है।
जी
जिला स्तर पर अधिकारी अपने स्तर से क्या कुछ काम कर सकते हैं, वो तमाम ऐसी व्यवस्थाएं हैं जो शासन स्तर पर मुख्यमंत्री की तरफ से निर्देशित की गई हैं, तो उसके अनुसार यहाँ पर काम हो रहा है। और उम्मीद है कि जब राज्य स्थापना दिवस का मुख्य कार्यक्रम शुरू होगा तो काफी भव्य होगा। और जिस तरह से धामी सरकार ने एक फैसला किया है Uttarakhand महोत्सव के तौर पर राज्य स्थापना दिवस के कार्यक्रम को सेलिब्रेट करने का, उसी के अनुसार यहाँ पर कार्यक्रम होता हुआ भी नजर आएगा। जी अंजलि।
बिल्कुल अजीत, और Uttarakhand का स्थापना दिवस आज है और Uttarakhand की स्थापना जब हुई थी तब से लेकर 2006 तक अगर हम याद करें तो इसे उत्तरांचल के नाम से जाना जाता था, लेकिन राज्य की, प्रदेश की जनता की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए उसके बाद 2006 के बाद इसे Uttarakhand के नाम से अब जाने जाने लगा। और जाहिर तौर पर अब तक जो Uttarakhand का सफर रहा है, Uttarakhand वासियों का सफर रहा है, वो चुनौतियों से लेकर किस तरीके से विकास की पगडंडी तक यहाँ पर रहा है, एक पूरी जो कथा है वो आज एक बार फिर हर कोई याद करेगा।
बिल्कुल आपने ठीक कहा अंजलि। अगर Uttarakhand की बात की जाए तो Uttarakhand अलग राज्य आंदोलन जो लड़े गए थे वो Uttarakhand के नाम पर लड़े गए थे और यहाँ के विषम भौगोलिक परिस्थितियों को देखते हुए ही अलग राज्य की मांग की गई थी। Uttarakhand के दूरस्थ इलाकों की अगर बात की जाए, चमोली, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग के टिहरी जनपद के दूरस्थ इलाके हैं, वहाँ पर अगर कोई भी शिकायत समस्या होती थी तो लोगों को सीधे भागकर लखनऊ जाना पड़ता था और तब की कठिन चुनौतियों के आगे लखनऊ जाना काफ़ी मुश्किलों भरा होता था। ऐसे में पहाड़ में रहने वाले बाशिंदों ने एक अलग राज्य Uttarakhand की मांग की और इसी को लेकर तमाम आंदोलन भी लड़े गए। लेकिन जब राज्य स्थापना, राज्य की घोषणा की गई तो उत्तरांचल के नाम से हुई और 2006 तक जैसा आपने बताया कि तमाम तरह की यहाँ पर बातें चलती रही और 2006 के बाद यहाँ पर नाम जो था वो बदला गया और Uttarakhand राज्य इसका नाम दिया गया।
हम्म।
तो सरकार के तमाम तरह के जो प्रयास थे वो फलीभूत होते नजर आए। विकास कार्यों की अगर बात की जाए तो 9 नवंबर 2000 के बाद से लगातार जो विकास कार्य हैं वो यहाँ पर किए जा रहे हैं। तमाम यहाँ पर जो इंडस्ट्रियल फैक्ट्रीज हैं, जो तमाम इलाके हैं उनको विकसित किया गया है, सड़कों का यहाँ पर विकास किया जा रहा है, तमाम जो पर्यटक स्थल हैं नए नए उनको डेवलप किया जा रहा है।
जी।
तो सरकारों की कोशिशें रही हैं कि Uttarakhand को कैसे आगे ले जाना है, कैसे आगे विकास को लेकर यहाँ पर बढ़ाना है। देवभूमि Uttarakhand को कहा जाता है और चार धाम यहाँ के विश्व प्रसिद्ध हैं। तो ऐसे में धार्मिक स्थलों को कैसे और व्यवस्थित किया जा सकता है, इनको लेकर सरकारें प्रयास कर रही हैं। तमाम तरह के जो जन सुविधाएं हैं उनको विकसित करना है, इसको लेकर यहाँ पर काम किए जा रहे हैं। और सरकारों की तरफ से जो तमाम घोषणाएं होती हैं वो कहीं ना कहीं Uttarakhand को देखते हुए होती हैं कि कैसे यहाँ के विषम भौगोलिक परिस्थितियों में अगर लोग रह रहे हैं, निवास कर रहे हैं, तो उनकी जो समस्या है वो दूर कैसे की जा सकती हैं। हालांकि आज 21 साल का Uttarakhand हो चुका है, लेकिन जिस तरह की दिक्कतें हैं उनको लेकर कई बार आम जनता सवाल खड़े करती रही है कि आज भी जो दूरस्थ इलाके हैं वहां पर रोड कनेक्टिविटी, इंटरनेट कनेक्टिविटी, पेयजल, स्वास्थ्य सेवाओं की अभी भी वहां पर दिक्कतें हैं, तो उनको कैसे दूर करना होगा, इसको लेकर सरकारें लगातार प्रयास कर रही हैं। और सरकार की कोशिश भी यही रहती है कि आने वाले समय में जनता को और ज़्यादा सुविधाएं यहाँ पर मुहैया कराई जा सके। इसको लेकर तमाम अधिकारियों के साथ समीक्षाएं होती हैं, केंद्र सरकार से बजट कैसे लिया जाना है, इन तमाम व्यवस्थाओं को लेकर यहाँ पर काम होते रहे हैं। और अब उम्मीद भी यह रहती है कि सरकार चाहे फिर 15 अगस्त, 26 जनवरी राज्य स्थापना दिवस के जो मुख्य कार्यक्रम होते हैं इसमें तमाम घोषणाएं होती हैं, उनको कैसे इंप्लीमेंट करेगी, इसका भी इंतजार रहता है। जी
अच्छा अजीत, क्योंकि Uttarakhand महोत्सव के रूप में एक सप्ताह जो है वो यहाँ पर मनाया जाएगा, उसको लेकर निर्देश भी दे दिए गए। Uttarakhand गौरव सम्मान जो है आज दिया जाएगा कुछ खास लोगों को, किन किन के नाम इसमें शामिल हैं?
बिल्कुल अंजलि, अगर सीधी बात देखी जाए तो Uttarakhand गौरव सम्मान 2021 की आज से शुरुआत होने जा रही है और Pushkar Singh Dhami सरकार ने इन गौरव सम्मान को देने का यहाँ पर फैसला किया है। पहले लिस्ट आउट हो चुकी है, कुल 5 लोगों को ये सम्मान दिया जा रहा है, जिसमें सबसे वरिष्ठ और जो सबसे बड़ा नाम है वो Uttarakhand राज्य के पहले जो निर्वाचित मुख्यमंत्री थे स्वर्गीय पंडित नारायण दत्त तिवारी, उनको ये सम्मान दिया जा रहा है समाज सेवा लोक सेवा को लेकर। इसके अलावा जो अनिल जोशी जी हैं, तमाम तरह के वो कार्य करते रहे, पर्यावरणविद हैं, उनको ये सम्मान दिया जा रहा है।
इसके बाद रस्किन बॉन्ड की अगर बात की जाए उनको ये सम्मान दिया जा रहा है। लेखक हैं, उनके जो लेखिका लेखक हैं वो तमाम तरह की उनकी जो किताबें हैं वो हम भी पढ़ते हैं, आप लोगों ने भी पढ़ी होंगी, तमाम लोगों तक वो पहुंचती हैं, उनको ये सम्मान दिया जाए।
जी।
बछेंद्री पाल है, पर्वतारोही हैं, उनको ये सम्मान दिया जा रहा है। तो सरकार की तरफ से ऐसे लोगों को यहाँ पर चुना गया है जो समाज सेवा और तमाम अलग अलग क्षेत्रों में काम कर रहे हैं और लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत बने हुए हैं। ऐसे लोगों को पहले गौरव सम्मान के तौर पर यहाँ पर चुना गया है और उनकी लिस्ट जो देर शाम को शासन की तरफ से जारी की गई है। और सरकार ने साफ कहा है, मुख्यमंत्री PushkarSinghDhami ने ऐलान किया है कि जो गौरव सम्मान है वो हर साल राज्य स्थापना दिवस के मौके पर दिया जाएगा। पांच लोगों का इसमें चयन किया जाएगा। ये वो लोग होंगे जिन्होंने Uttarakhand का सम्मान देश विदेश में बढ़ाया है और लगातार जो उनके प्रयासों से Uttarakhand को एक अलग पहचान मिली है देश विदेश के अंदर, तो ऐसे लोगों को यहाँ पर चुना जाएगा जो समाज सेवा, लोक सेवा, किसी भी क्षेत्र में अगर विशेषज्ञ के तौर पर काम कर रहे हैं, जिनको लोग अपनी प्रेरणा का स्रोत बनाते हैं, तो ऐसे लोगों को Uttarakhand गौरव सम्मान के तौर पर यहाँ पर सम्मानित किया जाएगा। और राज्य सरकार हर साल पांच लोगों को चिन्हित कर राज्य स्थापना दिवस के मौके पर सम्मानित करने का काम करेगी।
हम्म अजीत, क्योंकि आज संबोधन भी होगा मुख्यमंत्री का और जाहिर तौर पर आज का विशेष दिन जो है हर Uttarakhand वासियों के लिए बहुत ही ज्यादा मायने रखता है। आज कुछ मुख्यतः ऐलान जो हैं क्या वो किए जा सकते हैं मुख्यमंत्री की तरफ से, कुछ योजनाओं को लेकर या कोई बड़े ऐलान जो हैं प्रदेश हित को लेकर?
बिल्कुल अंजलि, Uttarakhand राज्य स्थापना दिवस की अगर बात की जाए तो लगातार सरकार काम कर रही है, घोषणाएं कर रही है और इस बार का स्थापना दिवस इसलिए भी खास हो जाता है क्योंकि दो महीने बाद Uttarakhand को आम विधानसभा चुनाव में उतरना है।
बिल्कुल।
तो ऐसे में सरकार की कोशिश भी यही होगी कि एक हफ्ते के जो पूरे Uttarakhand महोत्सव के तौर पर कार्यक्रम आयोजित होने हैं, इन मौकों पर लगातार जनहित की जो घोषणा है वो भी की जा सके। और जिस तरह से मुख्यमंत्री PushkarSinghDhami ने ऐलान किया है कि घोषणाएं होंगी तो उनके शासनादेश भी जारी होंगे और वो अभी तक के मुख्यमंत्री धामी के कार्यकाल में नजर भी आ रहे हैं। जितनी भी वो घोषणाएं कर रहे हैं उनकी शासनादेश, उनके जियोज लगातार जारी हो रहे हैं और जनता के बीच में सीधा उसका इम्पैक्ट भी जा रहा है। तो ऐसे में अगर आज की तारीख में मुख्यमंत्री PushkarSinghDhami कोई घोषणा करते हैं, राज्य स्थापना दिवस के मौके पर कोई सौगात Uttarakhand की आम जनता को देने का काम करते हैं, तो उम्मीद भी यही होगी कि एक से डेढ़ महीने के भीतर उनके शासनादेश भी जारी हो जाएंगे।
हम्म हम्म
हालांकि अभी तक कोई औपचारिक घोषणा इस बात की नहीं हुई है कि मुख्यमंत्री आज किन किन क्षेत्रों को लेकर घोषणाएं कर सकते हैं, लेकिन जो कार्यक्रम होगा उसके बाद देखने वाली बात यही होगी कि किन किन क्षेत्रों को मुख्यमंत्री ने छुआ है। हालांकि आज के जो मुख्य अतिथि हैं कार्यक्रम के वो Uttarakhand के राज्यपाल हैं, तो ऐसे में मुख्यमंत्री का जो संबोधन होगा वो बेहद ही सीमित होगा।
जी। हम्म
तो उम्मीद कम है कि मुख्यमंत्री यहाँ पर कोई घोषणा करे, लेकिन जो मुख्य कार्यक्रम स्थल है राजधानी देहरादून पुलिस लाइन का, इसके बाद मुख्यमंत्री PushkarSinghDhami ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण के लिए रवाना होंगे और वहां पर वो तमाम घोषणाएं कर सकते हैं क्योंकि मुख्यमंत्री हैं और अभी कुछ ही समय बाद वहां पर ग्रीष्मकालीन राजधानी में विधानसभा सत्र भी आयोजित होना है।
जी।
तो ऐसे में उम्मीद होगी कि देर शाम होते होते मुख्यमंत्री की तरफ से कई घोषणाएं, कई सौगातें Uttarakhand की जनता को मिल सकती हैं।
जी।
जी
अच्छा अजीत, क्योंकि कार्यक्रम जो है वो कितने बजे शुरू होने जा रहा है, क्या कुछ रहेगा, कितने बजे संबोधन मुख्यमंत्री का होगा और क्या कुछ कार्यक्रम रहने वाले हैं, उसके बारे में भी आप हमारे दर्शकों को बताइए।
बिल्कुल अंजलि, अगर Uttarakhand प्रदेश की बात की जाए तो जो मुख्य कार्यक्रम है वो अब से कुछ ही देर बाद ठीक नौ बजकर पचपन मिनट पर पुलिस लाइन देहरादून में आयोजित होगा, जहां पर इस वक्त हम खड़े हैं। तैयारियां यहां पर जोरों शोरों से चल रही हैं और जिस तरह की एक बात यहां पर कही जा रही थी कि कार्यक्रम होगा, भव्य तौर पर मनाना है, उसमें तमाम तरह की व्यवस्थाएं यहां पर की गई हैं और सरकार की तरफ से पूरे कार्यक्रम को लेकर यहाँ पर Uttarakhand में हर जिले में हर न्याय पंचायत स्तर पर आयोजित करने का फैसला लिया गया है। राजधानी देहरादून के अगर मुख्य कार्यक्रम की बात की जाए तो नौ बजकर पचपन मिनट पर यहाँ पर मुख्यमंत्री के आगमन का समय दिया गया है। इसके बाद जो दस बजे का समय है वो मुख्य अतिथि के तौर पर राज्यपाल यहाँ पर पहुंचेंगे और दस बजकर दो मिनट से मुख्य अतिथि यहाँ पर परेड का निरीक्षण करेंगे।
जी
दस बजकर सात मिनट की अगर बात की जाए तो परेड द्वारा मार्च पास्ट किया जाएगा। तो तमाम तरह के जो कार्यक्रम है वो लगातार समय टू समय, मिनट टू मिनट कार्यक्रम जारी किया गया है, उसके अनुसार होंगे।
जी
दस बजकर पच्चीस मिनट पर मुख्यमंत्री का संबोधन होगा और दस बजकर तीस मिनट पर मुख्य अतिथि जो है राज्यपाल वो पदक विजेताओं का अलंकरण करेंगे और दस चालीस से मुख्य अतिथि राज्यपाल का संबोधन होगा, जिसके बाद दस पैंतालीस पर परेड कमांडर जो हैं वो मुख्य अतिथि को अपना परिचय देंगे, परेड के बारे में बताएंगे और दस पचपन से यहाँ पर Uttarakhand पुलिस द्वारा साहसिक प्रदर्शन किए जा रहे हैं और लगभग साढ़े ग्यारह बजे मुख्य अतिथि का प्रस्थान होगा। तो एक घंटे से ज्यादा का ये पूरा कार्यक्रम यहाँ पर रखा गया है, जिसमें परेड का निरीक्षण भी होना है, अलंकरण भी होना है पदक विजेताओं का और साहसिक प्रदर्शन, साहसिक खेल यहाँ पर Uttarakhand पुलिस के जवानों की तरफ से दिखाए जाने हैं। तो कुल मिलाकर जो तैयारियां हैं Uttarakhand पुलिस की वो यहाँ पर पूरी होती हुई नजर आ रही हैं।
जी
कार्यक्रम स्थल को भव्य तरीके से सुंदरता के साथ यहाँ पर सजाया गया है और अभी अंतिम चरण की जो साज सज्जा है वो यहाँ पर चल रही है। तो पूरी कोशिश है कि Uttarakhand पुलिस की तरफ से कि नौ बजे तक जो भी तमाम साज सज्जा के कार्य हैं वो पूरे कर लिए जाएं और लगभग सवा नौ बजे के आसपास यहाँ पर अतिथियों के आने का जो कार्यक्रम है वो शुरू हो जाएगा। नौ बजकर पचपन मिनट पर मुख्यमंत्री यहाँ पर पहुंचेंगे और दस बजे से जो पूरा कार्यक्रम है उसकी विधिवत यहाँ पर शुरुआत हो जाएगी।
जी
जी।
जी बिल्कुल अजीत, आपसे आगे भी अपडेट, तमाम अपडेट जो है कार्यक्रम की हम लेते रहेंगे और हमारे दर्शकों तक तस्वीरें जो हैं वो भी पहुंचाते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया अजीत कंबोज इस तमाम जानकारी, इस तमाम अपडेट के लिए कार्यक्रम को लेकर। बढ़ेंगे।